हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे LAH vs QUE यानी लाहौर और क्वेटा के बीच के मैच की, जो PSL का मैच नंबर 18 है जो आपको खेला जाता दिखेगा। फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देखेंगे, बेस्ट से बेस्ट dream11 team create करने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको करना क्या है, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ना है। यहाँ पे आप देख सकते हो रेगुलर आपको अपडेट्स आती है, प्लेइंग 11 भी बताता हूँ, साथ में आपको बताता हूँ ऑडियोज के थ्रू कैसे पिच रह सकती है और कैसा बेस्ट से बेस्ट हम कर सकते हैं इस मैच में। सो आपको टेलीग्राम में जरूर जुड़ना है, फाइनल अपडेट और रेगुलर अपडेट्स आपको वहां मिलती है। टॉस के वक्त बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज आती है, लाइनअप में जो चेंजेस होते हैं, और आज भी बहुत चेंजेस एक्सपेक्टेड है, तीन चेंज तो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, वो भी आपको बता के ही चलूंगा। और यूट्यूब पे अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन बटन ऑन कर दो, क्योंकि सब्सक्राइब करोगे तभी तो WPL का वीडियो आपको जल्दी मिलेगा। वुमेन IPL start हो रही है, दो दिन बचे हैं और आ चुका है मैच ऑलरेडी, तो मैं कहीं ना कहीं उस पर काम स्टार्ट कर चुका हूं अपना, आपको बहुत हेल्प होगी उस टूर्नामेंट में, हमें एकदम रॉक करना है, एकदम मजे कर लेने हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट बात, अब टेलीग्राम तो आपको कह दिया जुड़ना है, जुड़ोगे कैसे? लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, टॉप के कमेंट में भी है, जस्ट जाओ वहां पे लिंक है गिवन, जुड़ जाओ। दो लाख पच्चीस हजार लोग जुड़ चुके हैं हमारी फैमिली से, वेरीफाइड चैनल है, आप देरी मत करो। अब दोस्तों मैं यहाँ से आपसे इंपॉर्टेंट न्यूज डिस्कस करना चाहता हूँ। यहाँ पे आपको दो प्लेयर्स की फोटो दिख रही है, ये आपको दिख रहे हैं नवीनुल हक और साथ में नाजिबुल्लाह ज़दरान, दोनों अब अवेलेबल हो गए हैं। यहाँ पे साफ साफ लिखा है Afghan duo Naveen ul Haq and Najibullah Zadran have joined Quetta Gladiators. ये तो आपने नाम सुन लिया, लेकिन एक प्लेयर जो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और आप भी टीम में लेके चलोगे तो बेहतर रहेगा, वो भी आज खेल सकते हैं। आपको ये न्यूज़ कोई नहीं देने वाला, मैं पहले बता देता हूं। ड्वेन प्रिटोरियस, यहाँ पे साफ साफ लिखा है Pretorius may get his first game tonight. आज ड्वेन प्रिटोरियस खेल सकते हैं, साउथ अफ्रीकी ऑलराउंडर, चेन्नई सुपर किंग्स में भी खेलते हैं, आईपीएल में भी डेथ बॉलर का रोल करते हैं, विकेट टेकर है और इवन रन्स भी लगा सकते हैं। बढ़िया प्लेयर हैं, ध्यान रखना होगा उनका। दोस्तों मैच खेला जाएगा गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में। यहाँ पे आपको पहले ही कुछ मैचेस में रन्स देखने को मिले हैं, फास्टर बॉलर्स पर टीम ने ज़्यादा रिलाई किया, लेकिन रन्स आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिले हैं। आपको ऑफकोर्स यहाँ दो सौ भी देखने को मिला, मैं आपको दिखा देता हूँ, तो दो मैच यहाँ पे हुए हैं। आप ये वाला मैच भी देखो, इसमें आपको दो सौ इकतालीस लाहौर की तरफ से मिल गया, सामने वाली टीम ने भी दो सौ कर दिया, लेकिन चेस नहीं कर पाए, ठीक है, पेशावर, जबकि यहाँ पे बारह में से ग्यारह विकेट फास्ट हो गई। इस मैच में कुछ और इंटरेस्टिंग हुआ, लाहौर ने तो दो सौ किया, इस्लामाबाद को भैया नब्बे पे खत्म कर दिया। सत्रह में से नौ विकेट फास्ट, सेवन स्पिन को भी मिली, स्पिन भी गेम में आया, अभी तो सेकंड मैच था। लेकिन दोस्तों जहां पे लाहौर की टीम में तगड़ा स्पिनर और राशिद जैसा स्पिन तो गेम में आने के हाई चांस है ही। सो ये चीज़ आपको देखनी पड़ेगी, spin can come in the game. आपको इस मैच में स्पिन गेम में मिली थी, ये चीज़ आपको देख के चलनी होगी, स्पिन भी आ सकती है गेम में। उनतीस में से लेकिन टोटल बीस को फास्ट विकेट है, आठ स्पिन को, लेकिन आठ में से सात पिछले मैच में आई थी स्पिन को, ये ध्यान में रखना। ओवरऑल फास्ट और रन एक्सपेक्ट करो, बट इवन स्पिनर्स थोड़ा सा, जैसे राशिद का क्वालिटी का स्पिनर आप मिस मत करो तो आपके लिए बेहतर है। अब दोस्तों इस वेन्यू पे देख लेते हैं रन्स किसने किए हैं। इस वेन्यू पे रन्स किसने किए हैं, सबसे ऊपर आपको नाम दिखेगा ग्यारह सौ इकतीस रन के साथ मोहम्मद हफीज का। एक्सपीरियंस बोलता है और काम भी किया है। सरफराज ने पाँच सौ अट्ठानवे रन किया, छब्बीस की एवरेज से। फखर जमान ने सत्ताईस मैच में छह सौ अठासी रन किए हैं, पच्चीस की एवरेज है। इफ्तिकार ने भी दोस्तों सत्ताईस मैच में पाँच सौ इकतीस किए, कमरान गुलाम बारह मैच में चार सौ अट्ठाईस।
गुलाम का इस ग्राउंड पे अच्छा रिकॉर्ड है, अगर बाई चांस खेलते हैं तो। हुसैन तलत उन्नीस मैच में 346, अब्दुल्ला शफीक के तो इस ग्राउंड पे जब से आए हैं अच्छा कर रहे हैं। दो मैच में दोनों अच्छी नॉक्स आपको देखने को मिली हैं इस ग्राउंड पे, 405 रन किए हैं 12 मैचेस में इसी ग्राउंड पे अब्दुल्ला शफीके ने, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर आप देख रहे हो वेन्यू स्टैट्स बॉलर्स के। शाहीन अफरीदी 22 मैच में 31 विकेट है, हैरिस रऊफ 21 में 21, 12 में 19 या जमान खान की है। Then दोस्तों यहाँ पे आपको मोहम्मद नवाज की 17 में 14 विकेट देखने को मिल रही है, नासिम शाह 9 में 12, इवन डेविड वीस 16 में 14 विकेट है इस ग्राउंड पे, उमैद आसिफ अगर खेले 17 में 10 है। तो ये कुल मिला के आपको नाम देखने को मिल गए हैं। राशिद का नाम आए ना आए वो आपकी टीम में रहेंगे, आपको पता है बहुत इंपॉर्टेंट स्पिन बॉलर है जो थोड़े से रन भी मार लेते हैं। सो हेड टू हेड पे आते हैं। हेड टू हेड में बहुत क्लोज और नेक टू नेक कॉम्पिटिशन देखने को मिला है। 15 मैच टोटल हुए हैं, 8 बार लाहौर जीता है, 7 बार क्वेटा जीता है दोस्तों। लेकिन ये तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन पिछला हेड टू हेड जो हुआ था लाहौर ने बहुत ईजिली विन किया, यहां पर भी लाहौर ने इजीली विन किया था, यहां पे क्वेटा ने विन किया था। लेकिन दोस्तों एक चीज देखो, इस साल जो मैच हुआ है उसमें कौन परफॉर्मर रहा। शाई होप ने 47 किए, मोस्ट लाइकली आज नहीं खेलेंगे। सिकंदर रजा ने 32 और एक wicket, Jason Roy 48 England duty पे नहीं खेलेंगे। शाहीन अफरीदी 3 विकेट, डेविड वीज 1 रन प्लस 3 wicket, Odean Smith 9 run plus 2 wicket, Qais Ahmad 9 run plus 2 wicket, ठीक है। पिछले कुछ मैचेस में फखर जमान 55, माफ करना कमरान गुलाम 55, फखर जमान 53, इफ्तिकार अहमद 52, डेविड वीज, शाहीन अफरीदी 2-2 विकेट। वही काम यहाँ पे भी करके गए थे दोनों फास्ट बॉलर्स, ठीक है। विंस अभी अवेलेबल नहीं है, जेसन रॉय अभी अवेलेबल नहीं है, फखर का यहाँ पे 70 है, मोहम्मद नवाज के 25 रन है। ओवरऑल अगर आप देखोगे हेड टू हेड में कौन टॉप स्कोर पे गया है तो देखो फखर जमान का नाम तो आपको मिलना ही था कहीं ना कहीं। अगर आप देखोगे 12 मैच में 410 रन किए, 37 के एवरेज से 4 हाफ सेंचुरीज है। इवन 319 रन आपको देखने को मिल रहे हैं इफ्तिकार अहमद से। उमर अकमल अभी खेल नहीं रहे बट स्टिल नाम आ रहा है। नवाज के 193 रन है। विकेट्स में भी नवाज का नाम है, 14 में 11 विकेट, शाहीन 10 में 10, हैरिस रऊफ 7 में 9, डेविड वीज 7 में 7, जबकि पिछले दो मैच में ही 5 विकेट निकाले हैं इस टीम के आगे वीज ने, ये ध्यान रखना। राशिद 5 में 4 हेड टू हेड में किए हैं दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हो लाहौर कलंदर्स का फुल स्क्वाड, रोल्स और रिसेंट फॉर्म। यहाँ पे आपको दोस्तों कोई चीज देखने को नहीं मिलेगा, वही स्क्वाड रहना चाहिए, वही कुछ आपको टीम देखने को मिलनी चाहिए। क्वेटा में चेंजेस होंगे वहां हम गौर कर लेंगे, फिर भी आप जिस भी प्लेयर का रिसेंट फॉर्म देखना चाहो आपकी नजरों के सामने है। मैं आपको दोस्तों इनकी परफॉर्मेंस पे लेके आऊँ क्योंकि परफॉर्मेंस इस टीम का जबरदस्त रहा है, one of the best performances इस पीएसएल में इसी टीम के द्वारा आया है। और वो क्यों? क्योंकि उनके ओपनर्स कंसिस्टेंट रहे हैं। फखर जमान ने बहुत अच्छा किया, 66, 96 और 36, तीन अच्छे नौक आए हैं। मिर्जा ताहिर बेग ने स्टार्ट अच्छा किया था टूर्नामेंट में, पिछले दो मैचेस में बेहतर नहीं कर पाए, बट यहाँ पे टैलेंट दिख रहा है आपको। अब्दुल शफीक ने आता ही 75 और 45 कर दिया। सैम बिलिंग्स ने अच्छा किया 47 और 33। बाकी यहाँ पर भी आपको रन देखने को मिले सिकंदर रजा से। एक्चुअली अभी हुसैन तलत ऊपर आ रहे हैं सिकंदर रजा से, तो 5 पे उनका नाम रखना चाहूंगा, 6 पे सिकंदर रजा का। डेविड वीज भी है, राशिद खान भी है, यहाँ तक इनकी बल्लेबाजी काफी डेप्थ में है, ठीक है। फिर शाहीन, जमान, हैरिस रऊफ, इनके 3 मीडियम पेसर्स, तीनों की बढ़िया क्वालिटी है।
इनकी बॉलिंग भी काफी शानदार है। अगर आप देखो जिस टीम में हैरिस रॉफ हो, जिस टीम में शाहीन शाह अफरीदी हो, उनकी बॉलिंग तो भैया सॉलिड है ही, और वही आपको देखने को मिल रहा है इनकी टीम में दोस्तों। सबसे ऊपर आपको रजा दिखेंगे, लगभग 12 ओवर की है, 3 विकेट निकाले हैं। पिछले मैच में 2 ही ओवर थे, पिछले मैच में हुसैन तलत को ओवर नहीं मिला, नॉर्मली ये एक आधा ओवर करने आ जाते हैं, वो भी एंड में सीधा। डेविड वीज ने 13 ओवर डाले, 6 विकेट निकाले हैं, पिछले मैच में भी 3 ओवर थे। पिछले एक दो मैचेस में बॉलिंग अच्छी कर रहे हैं, आउट भी कर रहे हैं। राशिद तो आपको 4 ओवर देते ही हैं, अब लास्ट मैच में ये पहले ही विन कर गए, नहीं तो ये 4 डालते ही। 4 विकेट इनको भी मिला टूर्नामेंट में। शाहीन ने अच्छी बॉलिंग करी है, 2 ओवर डाले थे, टोटल 10 विकेट निकाले हैं, ये भी जनरली 4 ओवर करते हैं, राशिद भी 4 ओवर करते हैं। डेविड वीज लगभग 3 ओवर आप कह सकते हो, सिकंदर रजा से आप 2 से 3 ओवर एक्सपेक्ट कर सकते हो। Then again यहाँ पे जमान खान 3 से 4 ओवर करते ही हैं, हैरिस रॉफ भी आपको 3 से 4 ओवर करके देते ही हैं। पिछले मैच में ये पहले ही जीत गए थे, अदरवाइज आपको इनके थ्रू ओवर्स अच्छे खासे देखने को मिलते हैं। इनकी बॉलिंग काफी अच्छी है। बेंच पे कमरान गुलाम जो स्टार्टिंग के 3 मैच में अच्छा नहीं कर पाए थे, इनका जो रिकॉर्ड है लाहौर के ग्राउंड पे अच्छा है, तो अगर खेलते हैं ध्यान देना पड़ेगा। लियाम डॉसन इंजर्ड है, शाई होप अभी अवेलेबल नहीं है, जो न्यूज चल रही है उस हिसाब से। आप यहाँ पे देख रहे हो इनके फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड है, each player record. For example Sam Billings 250 T twenty में 236 बार बल्लेबाजी करी है, 4841 रन, 23.9 का एवरेज, 26 हाफ सेंचुरीज है दोस्तों। इसी प्रकार आप बॉलर्स में सबका स्टैट देख सकते हो, राशिद 374 मैच, 1826 रन, 501 wicket just before the start of this PSL दोस्तों। ठीक है, मैं सामने की टीम पे आना चाहूंगा, लेकिन उससे पहले लास्ट ईयर के स्टैट्स पे आप एक बार गौर कर सकते हो। मैंने कई बार एक्सप्लेन किया, जिसको पिछले साल के पिछले पीएसएल के स्टैट्स देखने हैं देख सकते हो, वही नाम आपको देखने को मिलेंगे जो हम आज भी बात करते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। लेकिन जहां मैं आपको कुछ समझाना चाहता था, कुछ नए प्लेयर आए हैं स्क्वाड में, यहाँ पे थोड़ा सा गौर करना, क्योंकि दोस्तों let's say Najibullah Zadran squad में जुड़ गए हैं, लेफ्ट हैंड बैटर है। इनका रिसेंट फॉर्म देखोगे, 1 रन, 37 नबाद, 16 नबाद, 1 रन और 0। फॉर्म ठीक ठाक ही रहा है, लेकिन फिनिशर अच्छे हैं, इस ग्राउंड पे ओवरसीज प्लेयर चल रहे हैं, अफगानी प्लेयर हैं, काम कर सकते हैं, लेकिन बहुत नीचे आते हैं। 3 से 4 डाउन एक्सपेक्ट करूंगा। इनके अलावा कौन जुड़ा स्क्वाड में, देखो यहाँ पे ड्वेन प्रिटोरियस का नाम, ये खेल सकते हैं आज। Right hand batter, right arm medium pace, बल्ले से भी काम करते हैं, बॉलिंग इनकी मेन चीज है। पिछले मैच में देखो, इस साइन का मतलब है ये खेले थे मगर बल्लेबाजी आई ही नहीं थी, तो 0 विकेट, उससे पिछले में 48 प्लस 1 विकेट, उससे पिछले मैच में बल्लेबाजी आई नहीं और 2 विकेट भी निकाली। ठीक है, तो काम कर सकते हैं, ये मस्ट have हो जाते हैं आपकी टीम में, स्टार प्लेयर है। इसके अलावा टीम में एक और खिलाड़ी जुड़े हैं, मैं अगर आपको बताऊं तो वो आपको बॉलिंग सेक्शन में मिलेंगे, Naveen ul Haq, right arm medium pacer है। इस बार if I am right Lucknow में है, I think ये आईपीएल ऑक्शन में इस बार पिक किए गए थे। और इनका अगर देखो 0 विकेट, 1 विकेट, 0, 1, 2, 5 भी है बीच में, 2 0 0 0 विकेट, ये इनकी कहानी रही है पिछले कुछ मैचेस की। ये 5 विकेट आईएल टी ट्वेंटी में इन्होंने निकाला था। बढ़िया अफगानी पेसर हैं, डेथ में बॉलिंग करते हैं। मैं ये तो नहीं कहूंगा कि बहुत बड़े विकेट टेकर है, लेकिन ऑन इस डे जैसे आपको 5 विकेट दिखी, ये किसी भी दिन आके अच्छा काम कर सकते हैं। सो, दोस्तों इनकी लाइनअप में एक्चुअली यहाँ पे जेसन रॉय का नाम हट जाना चाहिए। जेसन रॉय नहीं खेलेंगे because ये इंग्लैंड की ड्यूटी पे चले गए हैं। सो, यहाँ पे apologies, there should be Will Smeed who will be opening in this match. Will Smeed opening करेंगे मार्टिन गप्टिल के साथ।
बीच में मुझे लगता है नाजिबुल्ला जदरान कहीं आ जाएंगे नंबर पाँच छः पे, सरफराज ऊपर मूव कर सकते हैं, हफीज ऊपर मूव कर सकते हैं, देन प्रोबेबली यहाँ पे स्लॉट इन हो जाएंगे डेफिनेटली नाजिबुल्ला। बाकी इफ्तिकार है, नवाज है, ओडियन की जगह डायरेक्ट रिप्लेसमेंट हो सकती है ड्वेन प्रिटोरियस की अगर टीम चाहे, ठीक है, डायरेक्ट लेके आ सकते हैं। इमाल खान है, मोहम्मद हसनैन, नासिम शाह, इनकी टीम में दोस्तों चेंजेस होना गारंटी है, मैंने आपको बता दिया तीन ओवरसीज प्लेयर चेंज हुए हैं, इस पर प्रिटोरियस भी फिट हो गए हैं, चेंजेस इसमें गारंटीड होने ही हैं। ओपनिंग पे कौन देखने को मिलेंगे? मोस्ट लाइकली इस मैच में स्मीड, जो लास्ट मैच में नीचे को आए थे, आपको ओपनिंग करते दिखेंगे डायरेक्ट, क्योंकि रॉय नहीं खेलेंगे, रॉय अभी बांग्लादेश के सामने सीरीज में बिजी है। सो अगर किसी को लाइनअप समझ नहीं आई, जस्ट आपको ये ध्यान रखना है, रॉय बाहर जाएंगे, ठीक है, अंदर आएंगे नाजिबुल्ला जदरान, लेकिन नाजिबुल्ला नीचे बल्लेबाजी करेंगे पाँच छः पे, बाकी प्लेयर्स एक एक प्लेयर कह सकते हो ऊपर मूव कर सकता है। Will Smeed ओपनिंग पे, सरफराज थ्री पे हो सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन हफीज और सरफराज में से कोई थ्री और फोर खेल सकता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अब परफॉर्मेंस वाइज देखोगे अगर परफॉर्मेंस किसकी आई है, सो देखो परफॉर्मेंस तो आई है भैया इनके प्लेयर्स की, लेकिन बहुत ही ज़्यादा ना कंसिस्टेंट नहीं रही। जैसे गप्टिल एक मैच में एक सौ सत्रह, उसके अलावा फ्लॉप रहे हैं। Will Smeed को देखो मौका ही एक मिला सत्रह, सरफराज थर्टी नाइन, हफीज का एक फोर्टी एट, पचास नॉट आउट, यहाँ इफ्तिकार का आया बत्तीस आया, थर्टी नाइन आया, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इनका ध्यान रखना। बाकी नवाज ने उतना परफॉर्मेंस नहीं दिया जो आप एक्सपेक्ट करते हो। गेंदबाजी में इनके पास अच्छे पेस बॉलर्स हैं जिन्होंने अच्छा किया, स्पेशली मोहम्मद हसनैन। तो ठीक है, हसनैन से ही स्टार्ट करते हैं। मेन विकेट टेकर है, इनके आठ विकेट निकाली है, एक मेडन भी किया, सेकंड फोर्थ सेवनटीन नाइनटीन ओवर किया था। नसीम शाह ने पिछले मैच में फर्स्ट सिक्स्थ फिफ्टींथ और एटीन्थ किया था, तीन विकेट ही आए, वैसे बॉलर अच्छे हैं, ठीक है। केज अहमद पास चार विकेट है, लास्ट मैच खेले नहीं थे, डिड नॉट प्ले। देन चार ओवर यहाँ पे किए थे ओडियन स्मिथ ने, नवाज ने तीन ओवर किए थे, एक ओवर इफ्तिकार ने किया था, चार ओवर एमाल खान ने किए थे जबकि रन दे दिए थे। तो यहां पर आपको पता है ड्वेन प्रिटोरियस आएंगे तो सीधा डेथ बॉलिंग की कमान संभालेंगे दोस्तों, कौन, अगर प्रिटोरियस टीम में आते हैं। सो इनकी टीम पे थोड़ा गौर करना, बड़े चेंजेस हो सकते हैं। ये जो प्लेयर्स मैंने आपको बताया इनके फुल स्टैट्स इन्फो भी देख के चलोगे तो बेहतर रहेगा। आइए बेंच प्लेयर्स पे भी एक बार गौर करना है, आप कर सकते हो, हालांकि इतना कुछ मतलब देने वाली बात नहीं है। उमर अकमल, नुवान तुषारा, केज अहमद, बंगलजाई, ज्यादा कुछ है नहीं देखने वाला। एन का मतलब ये खेले नहीं थे और इस साइन का मतलब ये है कि खेलने के बावजूद बल्लेबाजी आई नहीं थी। अब दोस्तों अगर आप देखोगे यहाँ पे आपको गौर किस पे करना है, सबसे पहले आपको गौर करना है प्रिटोरियस पे। प्रिटोरियस इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, तो प्रिटोरियस ने 194 टी ट्वेंटीज में चौबीस सौ चार रन किए हैं, बीस की एवरेज से, पांच हाफ सेंचुरीज है, लेकिन इंपॉर्टेंट बात है 151 विकेट्स इनका। इसके अलावा दोस्तों नाजिबुल्ला जदरान 188 मैचेस में चौंतीस सौ बयासी रन है, सत्ताईस की एवरेज से, उनकी जो है सत्रह हाफ सेंचुरी, उस पर गौर करना। बॉलिंग बहुत कम करते हैं, आप तो करते ही नहीं है, ठीक है, वो तो अगर बहुत ही रेयर चांस हो तो ही बॉलिंग करेंगे, वो जरूरत पड़ती नहीं है।
अब आप देखोगे नवीन उल हक 123 मैच 207 रन एक सौ तिरपन विकेटें, ये इनके कुछ नए प्लेयर रहे हैं, इन पे मैं आपका ध्यान दिलवाना चाहता था। बाकी हम आगे एक बार इनके भी लास्ट ईयर के स्टैट्स देख सकते हैं, आप गौर कर सकते हो पिछले साल जो इनके प्लेयर्स इंपॉर्टेंट रहे थे। जेसन रॉय पे ध्यान मत देना, अवेलेबल नहीं है। Will Smeed देख सकते हो लास्ट ईयर छह मैच में 240 रन, दो हाफ सेंचुरीज भी थी, ठीक है। नसीम शाह लास्ट ईयर 10 में 14 विकेट थे, इस साल नहीं चल रहे दोस्तों। अब दोस्तों मैचअप्स पे आ गए, मैचअप्स काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ये आपको भी पता है, मेरे को भी। Will Smeed Rashid Khan की एक गेंद खेले हैं, उसी पे आउट हो गए थे, तो Will Smeed को एक्सपीरियंस भी नहीं होगा राशिद के आगे इतना खेलने का पावर प्ले में, लेकिन अच्छा खेल सकते हैं। पावर प्ले में Will Smeed अच्छा खेल सकते हैं। गप्टिल इनके साथ ओपनिंग करेंगे। हैरिस रॉफ ने दो बार आउट किया है, शाहीन ने एक बार आउट किया है। इस साल डेविड वीज ऑलरेडी एक बार आउट कर चुके हैं। ये एम वन का क्या मतलब है, मैच वन इसी साल आउट किया है, एक बार वनडे में भी आउट किया है, दो बार टी ट्वेंटी में भी आउट किया। डेविड वीज ने भी गप्टिल को तंग किया, राशिद ने भी एक बार। गप्टिल भैया सबके आगे आउट हो रहे हैं फिर भी मुस्कुरा रहे हैं। आप भी लाइफ में ऐसे बनो, ठीक है, कुछ भी गलत हो फिर भी मुस्कुराना है। अब्दुल बंगलजाई शाहीन अफरीदी के आगे एक बॉल खेले हैं, इसी साल का मैच उसी पे आउट हो गए थे। हुसैन तलत दो बार आउट करने में कामयाब हुए हैं सरफराज अहमद को। इसके अलावा इंटरेस्टिंग चीज ये है, शाहीन को और डेविड वीस को पूरी टीम ने क्वेटा की विकेट दी है, सरफराज भैया ने अच्छा से खेला है, ठीक है। तो हर बार की तरह इनके बालों की कसम इस मैच में भी कुछ अच्छा करने की कोशिश करेंगे, इनके छाती के बालों की कसम। हैरिस रॉफ ने भी आउट किया है इनको एक बार, एक बार सिकंदर रजा ने वनडे में। तो ये भैया मैचअप्स की बात हो गई क्वेटा के कुछ प्लेयर्स की। और प्लेयर्स देखते हैं। मोहम्मद हफीज इंपॉर्टेंट नाम है, दो बार डेविड वीज ने आउट किया including this year one day में सिकंदर रजा ने, राशिद खान ने। इफ्तिकार को बहुत तंग किया हैरिस रॉफ ने, चार बार आउट किया है। इस साल डेविड वीज ने आउट किया, सिकंदर रजा ने भी आउट कर रखा है पास्ट में। नवाज भैया दो बार हैरिस रॉफ पे आउट है, वनडे में राशिद पे। इस साल Sikandar Raza classic left hand batter versus off spin, ठीक है, बॉल बाहर निकाल के आउट कर सकता है एक off break bowler, left hander को वही काम किया है। शाहीन ने तीन बार ओडियन को आउट किया है और एक बार हुसैन तलत ने, लेकिन ओडियन स्मिथ शायद आज का मैच ना ही खेले, मुस्कुरा रहे हैं, लेकिन ड्वेन प्रिटोरियस मेरे को लगता है टीम में आ रहे हैं, ये मेरे को लग रहा है आज के मैच में। अब दोस्तों फखर जमान ये आउट हुए हैं ओडियन स्मिथ पे, नवाज पे तीन बार, हसनैन पे दो बार, हफीज पे एक बार, उमायद आसिफ पे एक बार, इफ्तिकार अहमद ने एक बार आउट किया दोस्तों। अब मिर्जा तहीर बैग देखोगे, ये नवाज के आगे खेले थे, दो गेंद, एक पे छक्का मारा, अगली पे आउट हो गए थे। सिकंदर रजा नवाज के आगे एक बार, ओडियन स्मिथ के आगे एक बार, उमायद आसिफ के आगे एक बार, जबकि कमरान गुलाम मैच वन में कायज अहमद पे आउट हुए थे, उमायद और इफ्तिकार ने इनको एक एक बार आउट किया है। अब थोड़ा कम ही खेल रहे हैं, चांसेस कम है, बट स्टिल बता दिया आपको कि आपको पता रहे। अब खेल रहे हैं अब्दुल शफीके, अब्दुल शफीके को ज्यादा किसी ने आउट किया नहीं, नसीम शाह के आगे नॉर्मल है। सैम बिलिंग्स केज अहमद के आगे दो बार आउट, नवाज के आगे एक बार। डेविड वीज देखोगे हसनैन के आगे आउट हुए थे पिछले मैच में, नवाज ने भी आउट किया है, जबकि हुसैन तलत भी केज अहमद के आगे आउट हुए थे। नसीम शाह, ओडियन स्मिथ, मोहम्मद हसनैन, उमायद आसिफ, इफ्तिकार अहमद, सबने एक एक बार इनको आउट दोस्तों कर रखा है। दोस्तों आज Exchange22 की पिक्स में मैंने बहुत ज्यादा पिक्स नहीं किए, जो मेरे पिक्स है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ, लेकिन अगर आपने Exchange22 डाउनलोड नहीं करी, ठीक है, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड करनी है, बेस्ट एप्लीकेशन है, कोड आपको मिलेगा फोरकास्ट। फोरकास्ट कोड रहोगे तो कभी भी आपको इशू आता है, आप मेरे को बता सकते हो, मैं आपकी हेल्प करने के लिए हमेशा Exchange22 में तैयार हूँ। ऑब्वियसली टाइम लग सकता है, लेकिन मैं हमेशा हेल्प करता हूँ और ये यूजर्स का एक्सपीरियंस भी रहा है, आप पूछ के देख सकते हो। और यहाँ पे डाउनलोड करते ही फिफ्टी रुपीज़ बोनस तो मिलेंगे, विद Code:FORECAST आपको फिफ्टी रुपीज़ एक्स्ट्रा मिलते हैं, जो आपको केवाईसी करने पे फुल्ली यूजेबल मिलते हैं। बोनस नहीं, वो है एक्स्ट्रा कैश जिसे आप फुल यूज कर सकते हो। आज मैंने बाय किसको किया मैं आपको ये बता देता हूँ। मैंने बाय किया इफ्तिखार अहमद को, नासिम शाह को, will Smeed को। Will Smeed सस्ते में बाय थे, ओपनिंग पे भी आएंगे, लेकिन इनसे मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा, पावर प्ले में मार जाए तो मार जाए, क्योंकि भाई राशिद ने इनको तंग किया है। मल्टी बैगर में फखर और सैम बिलिंग्स को मैंने लिया है। सैम बिलिंग्स पे एक्चुअली मैंने रिस्क लिया दोस्तों, एक चीज़ देख के चलना, अगर सैम बिलिंग्स यहाँ पे कुछ बड़ा कर देते हैं तो रिटर्न उनका चेक करके चलना, तभी लेना है, क्योंकि आज मैंने बता दिया लेना है तो काफ़ी लोग पिक कर लेंगे, तो रिटर्न जितने लोग एक प्लेयर को पिक करते हैं मल्टी बैगर में डाउन जाता है। सो सिचुएशन देख के पिक करना मल्टी बैगर, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है। सो ये है Exchange22, डाउनलोड नहीं किया तो स्पोर्ट्स एक्सचेंज इसको कह सकते हो, stock market of the sports, तो ज़रूर डाउनलोड कर सकते हो, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। चलिए अपनी टीम क्रिएट करते हैं। दोस्तों हम अपनी टीम क्रिएट करने आ गए। विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको सबसे पहले मिलेंगे स्टार खिलाड़ी सैम बिलिंग्स, क्योंकि ओवरसीज प्लेयर है और पिछले दो मैच में अच्छा किया है, इन्हीं को मैं बैक कर रहा हूँ। लेकिन आपको मैं ये नहीं कहूँगा सरफराज भाई को नहीं ले सकते, सरफराज को भी ले सकते हो, क्योंकि भैया बढ़िया खिलाड़ी है, छाती की कसम अच्छा खेल सकते हैं, ठीक है। सरफराज अहमद को आपको ट्राई करना है, बॉयज प्लेड वेल बिल्कुल ट्राई कर सकते हो, कोई मनाही नहीं है। बस एक चीज़ इसमें देख के चलना, सरफराज अहमद ने इस साल उतना अच्छा नहीं किया है, कर जरूर सकते हैं, तो ले सकते हो, मना ही नहीं है। सैम बिलिंग सेफ पिक है। शाई होप के खेलने के चांस कम है, कुशाल मेंडिस के खेलने के चांस कम है, उमर अकमल खेलते भी है तो कुछ खास किया नहीं, जॉर्डन कॉक्स खेलते हैं तो मैं नहीं लूंगा, इवन इरफान भाई को मैं नहीं लूंगा, इनको टीम में हमें पिक नहीं करना है। फखर जमान ने काफ़ी अच्छा खेला है, अच्छे प्लेयर हैं, डेफिनेटली आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, बढ़िया खिलाड़ी हैं और कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस दिया है दोस्तों। ये आप देख सकते हो कि काफ़ी एग्रेसिव खेलते हैं, कैचिंग पोजीशंस में भी रहते हैं। इफ्तिखार अहमद को भी दोस्तों मैं लेके चल रहा हूँ, थोड़ी सी ऑफ ब्रेक बॉलिंग भी करते हैं, सामने पहले ही लेफ्ट हैंडर आपको फखर जमान देखने को मिल रहे हैं, बॉलिंग आ सकती है इनकी भी, हफीज़ की भी, लेकिन कहीं ना कहीं इफ्तिखार अहमद की जो स्ट्रॉन्ग फिनिशिंग है वो इनको एक काफ़ी अच्छा कैंडिडेट बना देता है क्वेटा से आपकी टीम के लिए। मार्टिन गप्टिल को मैं ले नहीं रहा, इनके मैचअप्स खराब थे, शाहीन के आगे भी अगर देखो लक चल जाए तो अलग बात है। लास्ट मैच में अगर आपने देखा था इनका जब मैच हुआ था रॉय खेले थे, आज नहीं खेलेंगे। रॉय ने अड़तालीस मारे थे, लेकिन रॉय का आगे तीन रिव्यू हुए थे, शाहीन बॉलिंग कर रहे थे, वो तीनों बार सर्वाइव करके गए थे। वैसा दिन जाता है तो गप्टिल भी स्कोर कर सकते हैं, अदरवाइज शाहीन के आगे, हैरिस रॉफ के आगे, राशिद के आगे गप्टिल के रन करने के चांस मुझे कम लग रहे हैं। हालांकि this is PSL, यहाँ पे कैचेस छूटते हैं, सब कुछ करते हैं यहाँ पे ये लोग, तो कुछ भी हो सकता है। अब्दुल शफीक है, इनको मैं लेके चल रहा हूँ। देखो पिछली जो दो इनिंग्स है, पहले मैच में अच्छा 75 के करीब या 65 कुछ ऐसा नॉक आया था, फिर 45 runs, so he has given strong performances, दो मैच में आते ही रन्स किए हैं, this is why Shafiq को मैं ले रहा हूँ। मिर्जा तहीर बैग ओपनिंग पे है, हमारे पास ऑलरेडी लाहिर के, लाहौर के वन डाउन के और ओपनर हैं, तो मैं पिक नहीं कर रहा हूँ, अदरवाइज आप एम तहीर बैग को भी पिक कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि मैंने फखर और शफीक को ऑलरेडी पिक किया। रॉय खेलेंगे नहीं, will Smeed इस मैच में ओपनिंग करेंगे। Will Smeed could be a game changer, इनको आप ट्राई कर सकते हो, रिस्क रहेगा, लेकिन ये आपके लिए गेम चेंजर प्लेयर साबित हो सकते हैं। सिर्फ 8.1% सिलेक्शन है, लेकिन आज दोस्तों आपको ये ओपनिंग करते दिखेंगे, ये चीज का आपको ध्यान रखना है। Will Smith से आपको ओपनिंग मिल सकती है आज के मैच में। नाजिबुल्ला जदरान आ गए, फिनिशिंग करेंगे क्योंकि लोअर ऑर्डर में मैं पिक नहीं कर रहा। कमरान गुलाम का इस ग्राउंड पे अच्छा रिकॉर्ड है लेकिन अभी खेल नहीं रहे। बांगलजाई का एवरेज ही रिकॉर्ड है। सौद शकील बढ़िया प्लेयर है लेकिन इनको ना टेस्ट मैच का प्लेयर माना जाता है, इस वजह से यहाँ खिला नहीं रहे। वैसे प्लेयर मुझे तो बढ़िया लगते हैं। डैड्सवेल एहसान अली खेल नहीं रहे, एहसान अली इंजर्ड है अभी, अगर ठीक होंगे तो बात करेंगे। ओबिन यूसुफ डोमेस्टिक रिकॉर्ड अच्छा है, जस्ट लाइक मैं हसीबुल्ला की कल बात करा था, क्या वर्ड थे मेरे, हसीबुल्ला आपको हंसी दिला सकते हैं और आपको ओपोनेंट देखता रह जाएगा। कल 50 भी मारा, विकेट कीपिंग भी करी उन्होंने ही, ठीक है। Allrounders David Wiese very important दोस्तों, क्योंकि डेविड वीज आपको पिछले कुछ मैचेस में अच्छे ओवर्स दे रहे हैं, प्लस बल्लेबाजी में फिनिशिंग करते हैं। सिकंदर रजा कुछ ऑफ ब्रेक प्लस बल्लेबाजी देते हैं, उनको मैं ले रहा हूँ। ओडियन का दोस्तों आज खेलना डाउटफुल है, I am not so sure खेलेंगे कि नहीं। ओडियन स्मिथ का खेलना डाउटफुल है आज। इनका जो कॉन्ट्रैक्ट था हाफ सीजन का था, सो हो सकता है आज आखिरी मैच हो, हो सकता है आज ना खेले, ये कहना मुश्किल है। अभी मैं टीम में नहीं ले रहा, खेलेंगे तो ओवर भी करते हैं, बल्लेबाजी भी, फिर हम ध्यान रखेंगे। नवाज को दोस्तों मैंने पिक किया, Nawaz is very good player, allrounder हैं। आपको पता है थोड़ा सा सिलेक्शन इसलिए गिर गया क्योंकि परफॉर्मेंसेस कम है, लेकिन लेफ्ट आर्म स्पिन प्लस बल्लेबाजी करते हैं। हफीज को मैं पिक नहीं कर रहा हूँ, लेकिन इनकी off break bowling specially Fakhar Zaman को तंग कर सकती है। Off break to a left hand batter matchup अच्छा है, बॉलिंग कर सकते हैं। हुसैन तलत है, कुछ खास किया नहीं इनको, इसलिए मैं नहीं ले रहा। प्रिटोरियस अगर खेलते हैं, one of the must have picks बन जाएंगे, इनका ध्यान रखना। प्रिटोरियस खेलेंगे तो मैं लूंगा ही लूंगा, फाइनल अपडेट टेलीग्राम में आपको मिलेगा, प्लीज ध्यान रखना, फिर नहीं कहना। अभी मेरे को श्योरिटी नहीं है खेलेंगे कि नहीं, वन परसेंट सिलेक्शन है। खेलेंगे तो मैं लेने ही वाला हूं, मैं प्रिटोरियस के बिना नहीं जाऊंगा क्योंकि डेथ बॉलर हैं, सीएसके के लिए भी आपको खेलते दिखते हैं, साउथ अफ्रीका से रिटायरमेंट ले चुके हैं। हसरंगा अवेलेबल नहीं है, Will Jacks is playing for England right now versus Bangladesh, Liam Dawson injured है, भट्टी को भी नहीं लेंगे हम, ठीक है। बॉलिंग में हम आ गए हैं, बॉलिंग में आपको मस्त मस्त बॉलर मिलेंगे। सबसे पहले मैं शाहीन अफरीदी को ले रहा हूँ, एग्रेसिव बॉलर, डेथ में गेंदबाजी करते हैं, स्टार्ट के ओवर करते हैं, स्विंग मिल रहा है अगर इस ग्राउंड पे तो ये हमेशा फायदा उठा पाएंगे। नई गेंद के साथ वैसे ही एलबीडब्ल्यू बोल्ड करते हैं। हसनैन को मैं ले रहा हूँ, क्वेटा की तरफ से सबसे अच्छी बॉलिंग करी है, विकेटें निकाल रहे हैं रेगुलर, इस वजह से। राशिद को मैं ले रहा हूँ, थोड़े रन भी कर सकते हैं, लेग स्पिनर है, जादूगर है, आपको पता है किसी भी ग्राउंड पे विकेट निकालते हैं। फिर आप पास चॉइसेस आती है, Naseem Shah pace bowler, Haris Rauf pace bowler, Zaman Khan pace bowler. इन सबको विकेट मिले हैं लेकिन बहुत ज्यादा नहीं मिले, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आप पास एम आर खान है, कुछ खास रिकॉर्ड नहीं रहा है। केज अहमद को मैं नहीं पिक करूंगा, खेलते हैं तो भी नवीन उल हक खेल सकते हैं, मीडियम पेसर है, डेथ में भी आते हैं। तुषारा नहीं खेलेंगे मोस्ट लाइकली, जाहिद है, जलत खान स्पिनर है, दिलबर दिलबर नोरा फतेही के भाई दिलबर हुसैन है, उमायद आसिफ है और अहमद दनियाल, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों मेरे हिसाब से ये जो तीन चॉइसेस है, हैरिस रऊफ, जमान और यहाँ पर इनफैक्ट नसीम शाह, इन तीनों में आपको एक पिक करना है। अगर क्वेटा की बॉलिंग है नसीम शाह की तरफ जा सकते हो, लाहौर की बॉलिंग है तो हैरिस रऊफ की तरफ। मैं just from the point of view कि लाहौर की टीम ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, खेल भी घर पे रही है, उनको पिक कर रहा हूँ। ये मेरी टीम है दोस्तों। दोस्तों ये मेरी टीम बन गई है। यहाँ पे सीवीसी हमें चूज करना है। अब देखो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शंस जो मुझे दिख रहे हैं सबसे बेस्ट, एक तो देखो फखर जमान अच्छा कर रहे हैं इस ग्राउंड पे, अब्दुल शफीक ने जरूर अच्छा किया, बट मैं एक बॉलर या ऑलराउंडर साथ जाना चाहूंगा। तो वहां पे विकल्प शाहीन अफरीदी है, राशिद खान है, डेविड वीज है। मुझसे पूछोगे तो अभी मैंने अपनी कैप्टनसी फखर जमान को दी है, जो कि रिस्क तो है, एक अच्छी बॉल पे आउट हो सकते हैं। मोहम्मद हसनैन और नासिम शाह दोनों अच्छे बॉलर हैं, सामने से ऑफ स्पिन से भी इनको टारगेट किया जाता है, तो ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि हफीज़ है और इवन इफ्तिखार अहमद। बट मैंने कैप्टनसी अभी फखर जमान को दी है। वाइस कैप्टनसी एक्चुअली अभी मैं राशिद खान को देके गया हूँ, थोड़ी सी ये बल्लेबाजी भी करते हैं इस वजह से। क्वेटा की टीम ने काफ़ी विकेट्स दिए, इस वजह से मैंने लाहौर के काफ़ी अच्छे बॉलर्स रखे हैं। लगभग ये पाँच मिला के I think सोलह ओवर तो करेंगे ही। जमान के अगर मैं चार ओवर निकाल भी लेता हूँ तो मुझे लगता है इनके ओवर अच्छे खासे आएंगे। तो मेरी दोस्तों ये टीम है, इसमें जो बदलाव मुझे लगता है करना रहेगा वो करके मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। मैं हमेशा आपको गाइड करता हूं ताकि आप बेस्ट से बेस्ट खुद से कर पाओ। गाइडेंस लो और इससे बेस्ट से बेस्ट करके दिखाओ। इसको एज अ टीम मत देखो, एज अ प्रॉपर वीडियो देखिए आपने तो आप हमेशा अच्छा कर पाओगे। गाइड लेके चलोगे तो हर एक जो न्यू प्लेयर आया उसका न्यूज़ पहले ही देके चलता हूँ ताकि आप समझ के ग्रैंड लीग स्मॉल लीग दोनों में बेस्ट कर सको। अगर आपको लगता है कुछ हेल्प हुई तो कंसिडर सब्सक्राइबिंग अस। यहाँ सरफराज भाई की छाती के बाल क्यों देख रहे हो यार, सब्सक्राइब बटन देखो, सब्सक्राइब प्रेस करो, ऑन नोटिफिकेशन ऑन करो और बेल यहाँ पे दबा दो, क्योंकि तभी तो भैया आपको वुमेन आईपीएल का वीडियो मिलेगा। दो दिन बाद से शुरू है और तब से मैं भी शुरू हूँ आपके लिए।